हिंदी साहित्यकार संतोष श्रीवास्तव की कहानियों की श्रृंखला में आज सुनिए उनकी लिखी हुई कहानी एक और कारगिल, मेरी ज़बानी। मैं हूँ सीमा सिंह। उतरते अक्टूबर की गुलाबी शामें, मुंबई का मौसम सहता सहता सा खुशगवार। दरवाज़ा खुला था, जूते बाहर ही उतारने पड़े। वे सोफे पर बैठी थीं और दरवाजे के पास ही बने ऊंचे से मंदिर में दिया जल रहा था। अगरबत्ती के धुएं की सुगंध चारों ओर फैली थी। आओ बेटी, हमने पहचाना नहीं। उन्होंने बूढ़ी आंखों पर चश्मा फिट किया। मैं उमा की सहेली हूँ। स्कूल से कॉलेज तक हम दोनों साथ साथ पढ़े हैं। मैं तो आपको देखते ही पहचान गई। उमा के रिसेप्शन पर मिली थी ना आपसे। अब उतना कहाँ याद रहता है, हो भी तो गए पाँच साल। तब तक उमा के ससुर बाहर निकल आए। मुझे देख इशारा किया बैठने को। मेरे बैठते ही सामने के सोफे पर से गद्दियों के पीले रंग से मेल खाती दो बिल्लियाँ कूदी। मैं चौंक पड़ी, वे मुस्कुरा दी। बड़ी शैतान है दोनों। फिर दोनों को गोद में बैठाकर प्यार करने लगी। कमरे के कांच के पार्टीशन के पार धूप का लचीला लॉन था, छोटा सा, और एक हरसिंगार का छतनारा पेड़ कोने में। धूप पर हरसिंगार के फूल बिखरे थे। उन्होंने कांच का दरवाज़ा जरा सा खोला और बिल्लियों को बाहर निकाल दिया। बिल्लियाँ धूप पर मटर गश्ती करने लगीं। उमा आ गई थी। घर ढूंढने में परेशानी तो नहीं हुई? कहते हुए उसने मुझे गले से लगा लिया। माँ जी से परिचय हुआ? माँ जी, बाबूजी, ये मेरी बचपन की सहेली है शेफाली। अब ये भी मुंबई में आ गई है। इसके पति कॉलेज में हिंदी के प्रोफेसर हैं, वहीं ये भी पढ़ाती है। कहाँ कर लिया है शेफाली? उमा एक सांस में कहती चली गई। उसकी वाचालता से मैं दंग थी, लेकिन अच्छा भी लग रहा है। दिल में संशय का जो पहाड़ था कि कैसे उमा से सामना करूंगी, जबकि उसके पति रजनीकांत को कारगिल युद्ध में शहीद हुए कुछ ही साल गुजरे हैं। कैसे झेल रही होगी वो मात्र आठ महीने के वैवाहिक जीवन के वैधव्य को। वो पहाड़ बर्फीला साबित हो अब पिघल रहा था। उमा खुश दिख रही थी, शायद उसने वक्त से समझौता कर लिया हो। मैं अभी फ्रेश होकर आती हूँ पाँच मिनट में। उमा के जाते ही बाबूजी भी अंदर चले गए। लौटे तो उनके हाथ में ट्रे थी, चाय बिस्किट नमकीन से भरी। मैंने उठकर ट्रे थाम ली। अरे बाबूजी, आपने क्यों तकलीफ़ की? तकलीफ़ कैसी? उमा थकी आई है, तुम भी कलीना से आई हो यहाँ मीरा रोड तक, लंबा थकान भरा रास्ता। उमा भी तो बांद्रा अप डाउन करती है, उधर कंप्यूटर इंस्टीट्यूट में नौकरी के लिए जाती है। कहते हुए उन्होंने ट्रे में से एक प्याला उन्हें पकड़ा दिया। वे प्याला दोनों हाथों से पकड़ने लगी। माँ जी को कुछ तकलीफ? अब ज़िंदगी ही तकलीफ जैसी बन गई है। बेटे के गम में इनके हाथ पांवों की शक्ति निचोड़ ली है, चल नहीं पाती ज़्यादा। मैं सुबह ज़बरदस्ती इन्हें भक्ति वेदांत तक ले जाता हूँ, उतने में ही लस्त पस्त हो जाती हैं।
वे बीमारी में भी मुस्कुराने लगी। मुझे उस वक्त उनका मुस्कुराना उनके दुख का सबसे बड़ा सबूत लगा। दुख उन्हें घुन की तरह भीतर ही भीतर खा रहा था। अरे रुको, बिस्किट नमकीन मत खाओ, मैं गर्मा गर्म समोसे, फाफड़े और जलेबियाँ लाई हूँ। शेफाली को बहुत पसंद है। याद है शेफाली, फाफड़े खाने के लिए हम लोग चौक तक स्पेशली जाते थे। क्या बढ़िया बनाता था वो। वैसे यहाँ नहीं मिलते लेकिन। मैंने गौर किया, उमा ने साड़ी बदल कर मैक्सी पहन ली थी। ऐसा लग रहा था वो इस घर की बहू नहीं बेटी है। समझ नहीं आ रहा था स्थितियाँ कबूल किसने की हैं, रजनीकांत के माँ बाबूजी ने या उमा ने। उमा ने बताया था रजनीकांत उनकी बुढ़ापे की औलाद थी। शादी के कई सालों बाद बहुत मन्नतें, व्रत, उपवास, गंडा ताबीज़, तीर्थ स्थानों की यात्राओं के बाद पैदा हुआ था। माँ का नाम रजनी और बाबूजी का कांता प्रसाद। दोनों के नामों को मिलाकर खुशी से उफनी पड़ती बुआ ने नाम रख दिया रजनीकांत। लेकिन रजनीकांत के सिर पर मिलिट्री में जाने की धुन सवार थी। सुनते ही बाबूजी कुशासन बिछाकर तांबे की लुटिया में जल भरकर आचमन करने बैठ गए थे। मांझी थर-थर कांप उठी थी। हे प्रभु, ये कफन बांधने चला है। बुआ ने समझाया, बेकार है भाभी, कुछ भी ना कहे उससे, वो धुन का पक्का है, पर तुम क्यों दिल छोटा करती हो, सभी थोड़े ही शहीद हो जाते हैं। लेकिन कहते कहते बुआ सहम गई थी। मन कांप उठा था। फिर भी वे माँ जी के सिर पर हाथ फेरती उन्हें तसल्ली देती रही थी। कुकू घड़ी से काठ की चिड़िया ने निकल कर नौ बार फूंका तो मैं चौंक पड़ी। उमा की निगाह भी घड़ी से होती हुई मेरे चेहरे तक आई। देर हो जाएगी ना घर पहुंचने तक, चलो मैं बाइक से स्टेशन छोड़ देती हूँ तुम्हें। वो चेंज करने अंदर चली गई। मैंने उठकर माँ जी के घुटनों पर हाथ रखा। आंटी, मैं जल्दी ही आऊँगी दोबारा। वे जैसे इंतज़ार में ही थी। मेरे हाथों को अपने हाथों में भरकर चूम लिया उन्होंने। सुबह से आ जाना। उमा तो आज आ गई जल्दी, वरना दस बज जाते हैं इसे भी रात के। इतवार को भी चली जाती है, कहती है काम बहुत रहता है। बाबूजी का चेहरा उदासी की परत तोड़ मुस्कुराने की चेष्टा में बड़ा अजीब लग रहा था, मानो कहना चाह रहे हों, जिंदगी यूं ही नहीं गुजर गई, बहुत कुछ सिखा भी गई है, दिखा भी गई। मैंने बाहर निकलकर जूते पहनते हुए देखा, गेट के भीतर गुलाब की क्यारियां थीं। झिलमिल अंधेरे में सफ़ेद गुलाबी फूल हंस रहे थे। उमा जीन्स टी शर्ट पहने बाइक गेट के बाहर निकाल रही थी। मेरे जूतों के नीचे कुछ सूखे पत्ते चरमरा गए, जिनकी आवाज़ बाइक की आवाज़ में समा गई। बाइक की पिछली सीट पर बैठते हुए मैंने देखा बाबूजी गेट तक आए हैं। पीछे पीछे माँ जी भी उनके कंधे पर हाथ रखे। उदासी की जो परतें मेरे आने से पिघल गई थीं, वे अब फिर जम रही होंगी, मैंने सोचा। ट्रेन पंद्रह मिनट बाद है, आओ तब तक कॉफ़ी पीते हैं। उमा ने स्टॉल से कॉफ़ी के कप लिए, यूज़ एंड थ्रो वाले, और बेंच पर बैठकर हम कॉफ़ी सिप करने लगे।
इतनी बिजी क्यों रहती हो उमा, जबकि वे दोनों घर पे अकेले रहते हैं? उमा मानो इस प्रश्न के लिए तैयार थी। मिल गया है कोई मेरा वक्त बांटने वाला। हाँ शेफाली, हम दोनों एक ही ऑफिस में सर्विस करते हैं। रजनी की डेथ के बाद उसी ने मुझे संभाला। मैं तो महीनों तक बिस्तर पर थी। डॉक्टर कहते थे कि इस अनहोनी के आघात ने सीधे मेरे दिल पर असर किया है। साथ ही मान लिया था कि अब मैं नहीं बचूंगी। लेकिन ज़िंदगी के प्रति मोह जगाना, होनी की सच्चाई को स्वीकार करना उसी ने सिखाया। उसी की तीमारदारी से मैं फिर से जीने लायक बनी। ट्रेन आ रही थी। ट्रेन के हेडलाइट से पटरियाँ चमक उठी थीं। वो मुझसे इतनी ज़ोर से चिपटी कि मैं लड़खड़ा गई। ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आ चुकी थी। उसने मुझे ढकेल कर चढ़ाया। मैंने देखा उसकी आंखों में आंसू छलक आए थे। हम एक दूसरे का हाथ पकड़े थे। तुम्हारे मुंबई में आ जाने से मानो मुझे एक घर मिल गया। मेरा अकेलापन खत्म हो गया, वो भरे गले से बोली। तुम अकेली हो कहाँ? वो जो साथ है वो तुम्हारा। कौन, मयंक? और ट्रेन चल दी। और ये सब कुछ मैंने उनतीस सेकंडों के दौरान सुना। वे तीस सेकंड जो लोकल ट्रेनों के लिए हर स्टेशन पर रुकने के लिए निर्धारित किए गए हैं। मुझे पहली बार महसूस हुआ कि तीस सेकंड भी बहुत होते हैं उस घटना को जानने के लिए जो हम जानना चाहते हैं। उमा ने हफ्ते भर बाद फ़ोन किया। आ रही हो? क्यों, कुछ खास? हाँ, मयंक से मिलवाऊंगी, फिर वो बेंगलोर चला जाएगा ना दीपावली की छुट्टियों में। कल शनिवार है, सुबह से आ जाओ। उसकी आवाज़ में खुशी थी, वो भीतरी खुशी थी, मैं महसूस कर सकती हूँ। ऐसी खुशी अक्सर परिंदों की उड़ान में होती है या फिर ऊंचाई से गिरते पहाड़ी झरने में। आकाश से धरती का एक क्रम सदियों पुराना है। जब मैं वहाँ पहुँची उमा नहीं थी। माँ जी उसी सोफे पर उसी तरह बिल्लियों को गोद में लिए बैठी थी। बाबूजी अंदर कुछ कर रहे थे। खटर पटर की आवाज़ें आ रही थीं। हफ्ते भर में कहीं कुछ भी तो नहीं बदला था। काल जैसे ठिठक गया हो इस घर के लिए, जैसे ज़िंदगी आगे ही ना बढ़ रही हो। मैं पास पहुंची तो वे खिल पड़ी। आओ बेटी, उमा ने बताया था आ रही हो। कहाँ है वो? ऊपर अपने कमरे में। उन्होंने हॉल से ऊपर जाती सीढ़ियों की ओर इशारा किया। मैंने देखा ऐसा करते उनकी आंखों में गहरी पीड़ा झलक आई थी। मैंने उनका हाथ पकड़ लिया जो कांप रहा था। थोड़ी देर आपके पास बैठूंगी, दिन भर हूँ ना यहाँ। वे तसल्ली से भर उठी, मन भीग गया उनका। कोशिश कर बोली, थे कभी हम भी महफिलों में बैठने लायक। रजनी ने विराम लगा दिया सब पर, बस सांस पर ही नहीं लगा अभी तक। मैंने उनकी आंखों में झांका। ऐसा क्यों कहती हैं आप, हम सब हैं ना आपके।
हाँ सो तो है। रजनी भी यही कहता था। कहता, माई डार्लिंग मॉम, तुम एक शेर बेटे की माँ हो, तुम्हें कभी हार नहीं मानना है। लेकिन हम हार गए बेटा, हम हार गए। वे सुबकने लगी। अंदर से जाने कब बाबूजी बाहर निकल आए। ये क्या, अपनी आंखें रो रो कर फोड़ने से क्या रजनी वापस आ जाएगा? समझाओ इन्हें शेफाली। लो दूध बना लाया हूँ, पियो गरम गरम, फिर रात भर तड़पती हो हड्डियों के दर्द से। मैंने उनके हाथ से मग ले लिया। सोंठ और गुड़ की खुशबू मेरे नथनों में समा गई। लीजिए, मेरे हाथ से पी लीजिए, कितनी अच्छी खुशबू है। सुनो, पियो ना, एक मग और बना लाएंगे, ये बहुत अच्छा बनाते हैं। रजनी के जन्म के समय हरीरा यही बनाकर पिलाते थे मुझे। वे हंसी और बाबूजी भी हंसे। स्थिर झील में जैसे किसी ने पत्थर फेंका हो। उन्होंने घूंट भरी। कितने बच्चे हैं तुम्हारे? मैं एकाएक हुए इस प्रश्न से चौंकी। एक भी नहीं। क्यों? ये बुरी बात है। आजकल के मॉडर्न मियाँ बीबी बच्चे पैदा करते ही नहीं, और करते भी हैं तो एक। अब अगर उसे कुछ हो जाए तो? कहते कहते वे रुक गईं और बड़ी करुणा से बाबूजी की ओर देखने लगी। वहाँ भी सूनापन था, उन आँखों में भी। बुढ़ापे की सीढ़ियाँ चढ़ता अंधेरे से भरा सूनापन। जब ये पता चला कि ना कोई नामलेवा बचा है, ना मरने के बाद कर्मकांड निपटाने वाला, फिर भी सांस के चुकता होने तक जीना ही है। मुझे लगा रजनीकांत तो देश की सीमा पर शहीद हो गया, लेकिन ये दोनों ज़िंदगी की सीमा पर कैसे कतरा कतरा शहीद हो रहे हैं। शहीद के माता पिता होने का आतंक भरा गौरव झेलते। उमा ने सीढ़ियों से झांका, अरे आओ ना ऊपर। मैंने मांझी का दूध का खाली मग हाथ में ले उठना चाहा तो वे मेरी बाह पर अपनी उंगलियों का स्पर्श देती बोली, खाना साथ में खाना, इन्होंने वेजिटेबल बिरयानी बनाई है जो रजनी को बहुत पसंद थी। मैंने हाँ में सिर हिलाया और मग चौके में ले जाकर रख दिया। चौके की जालीदार खिड़की पर एक बिल्ली बैठी अपना पंजा चाट रही थी। जाली में से खिले हर सिंगार बड़े मोहक लग रहे थे। मैं सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर पहुंची तो उमा मुझसे लिपट गई। आवाज़ सुन ली थी मैंने, पर फिर सोचा तुम मांझी के पास भी थोड़ा बैठ लो, आओ मिलाती हूँ। और बाँह पकड़कर कमरे में ले आई तो देखा पलंग पर तकिए पर टिका कोई बैठा है। मयंक, ये है मेरी इकलौती दोस्त शेफाली। मैं चौंक पड़ी। नीचे बाबूजी, माँ जी और ऊपर ये दोनों, ये सब क्यों, कैसे? उमा के चेहरे पर अतीत की परछाई तक नहीं। दोनों पूरे अधिकार से रजनीकांत और उमा के इस कमरे में, और वे दोनों नीचे सब कुछ झेलते।
रोशनदान से तेज हवा का झोंका आया। टेबल पर रखा अखबार खुलकर नीचे गिर पड़ा। मैं सहमते हुए कुर्सी पर बैठ गई। मयंक पंद्रह दिन के लिए बैंगलोर जा रहा है, कहता है मैं भी चलूं, पर मैं कैसे जा सकती हूँ? शेफाली, यहाँ ये दोनों अकेले रह जाएंगे। वो मयंक से चिपक कर बैठ गई और उसका हाथ अपनी गोद में लेकर सहलाने लगी। मैंने आंखें फेर लीं। तुम्हारी दोस्त मौनव्रत धारी है? मयंक बेबाकी से मानो मेरा चेहरा टटोल रहा था। उमा, तुम दोनों के बीच में एकदम अजनबी सी हो गई हूँ। पहली मुलाकात है ना, मैं नीचे जाकर बैठती हूँ। मैंने उठना चाहा। बैठो ना, ये अभी चला जाएगा। थोड़ी देर इसके पास बैठते हैं, फिर नीचे चलते हैं। पता है शेफाली, आज बाबूजी ने खुद अपने हाथों तुम्हारे लिए लंच तैयार किया है। सुबह से जोश में है। रजनी जब छुट्टियों में आते थे तब भी वे ही कुछ ना कुछ बनाते थे, एकदम special. Oh my God, uncle cook हैं क्या? मयंक का लहजा मुझे पसंद नहीं आया। छिछोरापन सा लगा और जिस ढंग से ये उनकी आंखों के सामने उनकी बहू के साथ इस कमरे में बैठा है, वो भी छिछोरापन ही है। कैसे सह लेते हैं वे दोनों ये सब, किस मजबूरी में? उमा मयंक को छोड़ने गेट तक गई। जब वो हॉल से गुजर रहा था तो बाबूजी वहाँ नहीं थे और माँ जी मंदिर में फूलों की माला कृष्ण जी को पहना रही थी। कृष्ण की बड़ी सी मूर्ति हाथ में मुरली लिए थी। मयंक ने उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहा या नज़र बचाकर बिना अभिवादन किए ही चला गया, मैं समझ नहीं पाई। बाबूजी ने मेरी थाली खुद परोसी। ककड़ी का रायता है, चक्कर देखो, इसमें राई और हरी मिर्च पीस कर डाली है। राई की खुशबू से स्वाद बढ़ जाता है। रजनी तो कटोरी तक चाट जाता था ऐसे रायते की। माँ जी हंसते हुए बोली, फिर देर तक हंसती रही। तुम थोड़ा ही खाओ, दही है ना, नहीं तो फिर हड्डियों का दर्द परेशान करेगा। मानो पूरा कमरा मुखर हो उठा था। उमा ने टोक तक दिया, आज आप दोनों ऐसे खुश दिख रहे हैं, I mean अरसे बाद। उमा की टोक दोनों को खामोश करती उसके पहले ही मैं बोल पड़ी, बहू और बेटी में यही तो फ़र्क है, मैं इनकी बेटी जो हूँ। और बाबूजी एक वादा करना होगा आपको, मुझे अपने मायके से वंचित मत कर देना। रोज़ फ़ोन आप करेंगे मुझे और हर वीकेंड पर ऐसा ही लजीज खाना बनाएंगे अपनी बेटी के लिए। इस बार मैं प्रोफेसर को भी लाऊंगी। लो, तुम कहती थी बेटी चाहिए, मिल गई ना? बाबूजी ने मेरी ओर देख कर कहा, पता है शेफाली, जब रजनी होने वाला था तब ये कहती थी बेटी ही होगी, लेकिन मैंने शर्त बदी थी कि नहीं बेटा ही होगा, और ये शर्त हार गई थी, पर आज तुमने इन्हें जिता दिया। तुम भी ना? माँ जी ने पानी का घूंट भरकर वाक्य अधूरा ही छोड़ दिया।
दोपहर के चार बज रहे थे। धूप का नामो निशान न था। आसमान पर धुनी हुई रुई जैसे बादल तैर रहे थे। उमा ने बढ़िया कॉफ़ी बनाकर पिलाई, फिर बोली, चलो भक्ति वेदांत तक टहल कर आते हैं। हम आहिस्ता आहिस्ता हॉल से बाहर हो गए। माँ जी सोफे पर ही सो रही थीं और बाबूजी सामने कमरे में। बाहर निकलकर मैं देख रही थी बगीचे की कलात्मकता। गुलाब के पौधे, जूही, मोगरा, लिली। उमा ने बताया था कि रजनीकांत को फूलों का बहुत शौक था। यह बगीचा उसी ने बड़े शौक से लगाया था। बगीचे और बंगले को घेरती दीवार पर नृत्य करते जोड़े, क्यारियों के बीच सफ़ेद छोटे छोटे पत्थरों की सजावट, कोने में बेंत का लैंप नुमा खिलौना, नन्हा सा फव्वारा। लेकिन इस बार उमा ने रजनीकांत का जिक्र तक नहीं किया। ठीक भी है, जो गुजर गया उसे गुजरा ही समझ लेना चाहिए। जिंदगी पीछे मुड़कर देखे भी क्यों। सड़क के दोनों ओर अमलतास के पेड़ कतार से लगे थे। नन्हे नन्हे पीले फूलों ने झर कर फुटपाथ पर गलीचा सा बिछा दिया था। सड़क को दो भागों में बांटते डिवाइडर पर भी कनेर के पेड़ थे, जिनमें पीले फूल खिले थे। प्रीत का पीला रंग, सांझ फूली सी लग रही थी। कैसा लगा मयंक तुम्हें? तुम शादी क्यों नहीं कर लेती? मेरा प्रश्न सपाट था, लेकिन उसके चेहरे पर कोई भाव न थे। बस थी तो हर पल को जी लेने की चाह। ये मुमकिन नहीं। मगर क्यों? जबकि तुम दोनों एक दूसरे को चाहते हो और किसी का कोई विरोध नहीं। पल भर रुकी वो। चप्पल के नीचे आए कंकर को उसने अगला कदम उठाकर दूर उछाल दिया। जानती हो, जब रजनीकांत का शव लाया गया था, तिरंगे झंडे में लिपटा तो सैकड़ों की भीड़ उमड़ आई थी। कैप्टन रजनीकांत कारगिल युद्ध में दुश्मन का मुकाबला करते हुए शहीद हो गए। बस यही गूंज थी चारों ओर। मीडिया, प्रिंट मीडिया से घिर चुकी थी मैं। सैकड़ों सवाल, लेकिन बेचारगी किसी के स्वर में नहीं। एक शहीदाना गर्व, मैं शहीद की विधवा। शायद सारी उम्र बहुत कुछ करके भी उतना मान सम्मान नहीं पाती मैं जितना तब पाया। मेरी मदद के लिए न जाने कितनी समाजसेवी संस्थाएं सामने आ गईं। तुम अंदाज़ा नहीं लगा सकती मेरे गर्व का जब मैंने दिल्ली जाकर परमवीर चक्र राष्ट्रपति के हाथों से लिया था। स्टेज पर थरथराते मेरे कदम और शहीद की विधवा होने का गर्व। खो दूँ क्या मैं शादी करके ये शान? आज जहाँ भी जाती हूँ मान सम्मान मेरे साथ होता है। क्या मिलेगा शादी करके? शारीरिक सुख वो तो आज भी मिल रहा है मयंक से मुझे। मैं अवाक, लड़खड़ा गए कदमों को संभाला मैंने। उमा की ऐसी शख्सियत का अंदाज़ा नहीं था मुझे। भक्ति वेदांत अस्पताल से लौट चले हम दोनों। सांझ घिर आई थी। पेड़ों की शाखों पर चिड़ियों का शोर बढ़ता जा रहा था। सड़क पर घुमक्कड़ों की भीड़ बढ़ रही थी।
मेरे मन को कोई नहीं समझ पाता शेफाली। मेरे गऊ जैसे सीधे साधे सास ससुर जिन्होंने मुझे रजनीकांत जैसा पति दिया, उन्हें छोड़ पाना मेरे बस की बात नहीं। आज उन्हीं की बदौलत मैं इतना कुछ पा सकी हूँ और फिर मैं जैसी हूँ उन्होंने भी मुझे उसी रूप में स्वीकार कर लिया है, मुझे भी, मयंक को भी। और समाज, क्या मयंक का घर आना समाज ने भी स्वीकार कर लिया है? नहीं, वो नहीं आता घर, वो तो तुमसे मिलाना था इसीलिए ले आई उसे। अक्सर वीकेंड में हम लोनावला, खंडाला या महाबलेश्वर चले जाते हैं। महाबलेश्वर में कोठी है उसकी, माँ जी बाबूजी भी रह आए हैं वहाँ, तुम्हें भी ले चलूँगी। अंधेरा धीरे धीरे कदम बढ़ा रहा था। वे गेट पर ही मिल गए। माँ जी साथ में थी। तुम रुको, मैं बाइक लेकर आती हूँ। उमा के अंदर जाते ही वे दोनों पास सिमट आए। माँ जी ने मेरा हाथ पकड़ लिया। मुझे लगा आप कहेंगी आती रहना। देखो तुम मयंक की चर्चा नहीं करोगी। बाबूजी ने उन्हें प्यार से देखा। हाँ नहीं करूँगी, पर यह दोस्त है उसकी, समझा सकती है उसे। नहीं, ज़िंदगी अब इसी तरह गुजारनी है, ये तय है। छाती पर रखा ये बोझ सहना ही होगा। हम कुछ नहीं कर पाएंगे, ना तुम ना मैं। शहीद बेटे के माँ बाप से भी बढ़कर होती है शहीद की विधवा। दो निवाले को भी तरस जाएंगे हम। मेरे अंदर छन्न से कुछ टूट गया, टूट कर किर्च किर्च बिखर गया। महसूस हुआ जैसे वे सारी की सारी किरचें उनके तलवों में धंस गई हैं और उनमें से वैसा ही लहू रिस रहा है जैसा कारगिल युद्ध में रजनीकांत के गोली लगे शरीर से रिसा होगा। अभी आप सुन रहे थे संतोष श्रीवास्तव जी की लिखी हुई एक बेहद मार्मिक और हृदयस्पर्शी कहानी, एक और कारगिल, जिसमें उन्होंने ऐसे कड़वे सच को कहानी का ताना बाना देकर प्रस्तुत किया है कि शहीद की विधवा शहीद के माता पिता से ज़्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है। देश के लिए हुए शहीद के माता पिता को वो गौरव और सम्मान नहीं प्राप्त होता है जो उसकी सद्य विवाहित पत्नी को प्राप्त होता है। मुद्दा विचारणीय है। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। कल फिर मिलेंगे। हिंदी साहित्य की श्रेष्ठ कहानियाँ सुनते रहने के लिए मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।